नमस्कार दोस्तों, welcome to hit TV. रात में तरबूज खाना, तुम्हें पता है क्या होगा? गर्मियां आ गई है। गर्मी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। बाहर की गर्मी ऊन के अंदर भी बहुत ज्यादा है। प्यास बुझाने के लिए वे तरह तरह के जूस या नारियल का दूध पीते हैं। इसके अलावा गर्मियां में आम और तरबूज भी बहुतायत में मिलते हैं। इनकी डिमांड भी ज़्यादा है। तरबूज की डिमांड कुछ ज़्यादा है। इन फलों में पानी की मात्रा ज़्यादा होती है, इसलिए अगर आप इन्हें खाएंगे तो गर्मियां में आपको डिहाइड्रेशन नहीं होगी। लेकिन आइए जानते हैं रात के समय इन्हें खाने से क्या होता है। तरबूज में शरीर के लिए आवश्यक सभी पोषण मूल्य होते हैं। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं। ये पोषक तत्व बीमारियों से बचाते हैं। ये हृदय स्वस्थ के लिए भी अच्छे हैं। इनमें कैलोरी कम होती है। वजन कम करने के लिए इन्हें ले। विटामिन से भरपूर ये शरीर तक पहुंचते हैं। शरीर को हाइड्रेट रखते हैं। खासकर गर्मियों में रक्त वाहिकाओं में वसा के संचय को कम करते हैं और खराब कोलेस्ट्रॉल के निर्माण को रोकता है। शरीर से विषाक्त पदार्थ और वसा को निकालता है। विशेषज्ञों का कहना है कि भले ही इनमें कैलोरी कम हो, लेकिन अगर आप इन्हें खाते हैं तो आप आसानी से वजन कम कर सकते हैं। विटामिन ए हड्डियों के विकास को बढ़ावा देती है। ऑस्टियोपोरोसिस और फ्रैक्चर के खतरे को कम करता है। किडनी की सेहत भी अच्छी रहती है। विशेषज्ञों का कहना है कि गर्मियों में इसका नियमित सेवन करने से आप गर्मी से छुटकारा पा सकते हैं। हम यह खबर इंटरनेट पर एकात्मिक जानकारी के आधार पर प्रकाशित कर रहे हैं। हमारा सुझाव है कि आप इसे आजमाने से पहले संबंधित विशेषज्ञों की सलाह का पालन करें। हिट टीवी किसी भी आगामी परिणाम के लिए जिम्मेदार नहीं है। धन्यवाद।